Welcome to the our channel. Today we discuss about adrenal medulla. देखिए, मैंने एड्रिनल ग्लैंड के प्रीवियस वीडियो में एड्रिनल कॉर्टेक्स के तीनों लेयर एंड एड्रिनल कॉर्टेक्स के रिलेटेड डिसीज के बारे में बताया था। आज हम हम डिटेल में बात करेंगे एड्रिनल मेड्यूला के बारे में। तो फर्स्ट हम देखेंगे introduction, then देखेंगे what are the factors are responsible for the catecholamine secretion, then उसके Synthesis के बारे में और लास्ट में उसके function के बारे में बात करेंगे। देखिए, तो फर्स्ट हम introduction के बारे में बात करते हैं। देखिए, यहाँ पे एड्रिनल मेड्यूला है, वो एड्रिनल ग्लैंड का सबसे इनर पोर्शन है और सबसे इनर पार्ट है और वो अबाउट ट्वेंटी परसेंट होता है एंड एड्रिनल कॉर्टेक्स है वो अबाउट एटी परसेंट होता है। और यहाँ पे जो एड्रिनल मेड्यूला में जो सेल्स प्रेजेंट है वो सेल्स को हम कहेंगे क्रोमाफिन सेल्स। मतलब एड्रिनल मेड्यूला का जो पार्ट है उसमें नर्वस टिश्यू प्रेजेंट है और उस सेल में उस उसके सेल है उसे हम कहेंगे क्रोमाफिन सेल्स। देखिए, तो यहाँ पे जो क्रोमाफिन सेल्स है उसके थ्रू जो हार्मोन सीक्रेट होता है उसे हम कहेंगे catecholamines hormones. और catecholamines hormone में जनरली तीन हार्मोन इंक्लूड्स होते हैं, एपिनेफ्रिन और एड्रेनालिन, नोर एपिनेफ्रिन और नोर एड्रेनालिन और डोपामाइन। देखिए, तो यहाँ पे जो catecholamines hormone है, यहाँ पे जो तीनों के तीनों हार्मोन है वो हार्मोन एमिनो एसिड डेरिवेटिव्स है। मतलब ये तीनों के तीनों हार्मोन एमिनो एसिड में से प्रोड्यूस होते हैं, देयरफॉर उसे हम कहेंगे एमिनो एसिड डेरिवेटिव्स हार्मोन। तो देखिए ना, यहाँ पे हो गया introduction. देखिए, तो अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से फैक्टर है कि जो कैटेकोलामाइंस को सिक्रेशन को इंक्रीज करता है और कैटेकोलामाइन का सिक्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मान लीजिए कोई स्ट्रेसफुल कंडीशन हो और मतलब फाइट और फ्लाइट जैसी कंडीशन हो, तब कैटेकोलामाइंस का सिक्रेशन होता है। देखिए, यहाँ पे हाइपोथैलेमस में से जो मैसेज पैसेज होता है वो ट्रैक से होकर स्पाइनल कॉर्ड में आता है और ये स्पाइनल कॉर्ड में कौन सा सेगमेंट, टी वन से लेकर एल टू सेगमेंट जो सिंपैथेटिक फाइबर्स अराइज होते हैं वो सिंपैथेटिक फाइबर्स क्रोमाफिन सेल्स में से कैटेकोलामाइंस के सिक्रेशन को इंक्रीज करता है। मतलब हाइपोथैलेमस में से फाइबर्स पसार होके और आगे जाके यहाँ पे टी वन से लेकर एल टू सेगमेंट में से कोलिनर्जिक फाइबर्स जो सिंपैथेटिक फाइबर्स है वो अराइज होते हैं और सिंपैथेटिक फाइबर्स और कोलिनर्जिक फाइबर्स यहाँ पे एड्रिनल मेड्यूला में पहुंचकर क्रोमाफिन सेल को एक्टिवेट करते हैं।
और यहाँ पे जो क्रोमोफिल सेल्स है, मैंने आगे बताया वो एक नर्वस सेल्स है। ठीक है, तो वो क्रोमोफिल सेल्स एक्टिवेट हो जाने के बाद उसका कौन सा function है उसके बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पे जो क्रोमाफिन सेल्स है वो ब्लड वेसल में से टायरोसिन का अपटेक को इंक्रीज करता है। और यहाँ पे जो प्रोसेस होती है टायरोसिन अपटेक की, उस प्रोसेस को हम कहेंगे एक्टिव एक्टिव ट्रांसपोर्ट। मतलब यहाँ पे जो टायरोसिन का अपटेक होता है क्रोमाफिन सेल में, वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस से होता है। तो देखिए यहाँ पे हाइपोथैलेमस में से जो मैसेज आएगा वो टी वन से लेकर एल टू स्पाइनल सेगमेंट में से जो सिंपैथेटिक फाइबर अराइज करते हैं और वो फाइबर कोलिनर्जिक फाइबर के रूप में एड्रिनल मेड्यूला में पहुंचकर क्रोमाफिन सेल्स में से कैटेकोलामाइंस का Synthesis को इंक्रीज करता है। और कैटेकोलामाइंस के Synthesis के लिए मैंने आगे बताया यहाँ पे जो catecholamines hormone है वो तीनों के तीनों हार्मोन एमिनो एसिड डेरिवेटिव्स, मतलब एमिनो एसिड इंपॉर्टेंट है। और जनरली उसमें इंपॉर्टेंट है टायरोसिन एमिनो एसिड। तो देखिए यहाँ पे हमें पूछा जाए तो कैटेकोलामाइंस के कैटेकोलामाइंस के Synthesis के लिए टायरोसिन एमिनो एसिड इंपॉर्टेंट है। देखिए तो यहाँ पे क्रोमाफिन सेल्स एक्टिवेट हो जाने के बाद वो ब्लड वेसल में से टायरोसिन को अपटेक को इंक्रीज करता है बाय the active transport, और टायरोसिन में से कैटेकोलामाइंस का Synthesis होता है। तो हमने तो फैक्टर्स को देख लिए, अब हम Synthesis के बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने Synthesis के बारे में बताया है। देखिए यहाँ पे टायरोसिन में से कैटेकोलामाइंस का Synthesis होगा। देखिए तो फर्स्ट टायरोसिन का कन्वर्ट होगा डोपा में, यहाँ पे एंजाइम आएगा टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेस एंजाइम। तो यहाँ पे first step hydroxylation reaction, tyrosine is convert into the dopa, और डोपा का कन्वर्ट होगा डोपामाइन में बाय the dopa decarboxylase. मतलब डोपा में से कार्बन डाइऑक्साइड दूर हो जाएगा एंड डोपामाइन डोपामाइन का फॉर्मेशन होगा एंड डोपामाइन आगे कन्वर्ट होगा नॉर एड्रेनालिन में by the enzyme dopa hydroxylase, dopamine beta hydroxylase enzyme के मदद से डोपामाइन का कन्वर्जन होगा नॉर एड्रेनालिन में। और यहाँ पे जो नॉर एड्रेनालिन है वो आगे कन्वर्ट होगा एड्रेनालिन में by the enzyme phenethylamine N methyl transfer. मतलब यहाँ पे मिथाइलेशन रिएक्शन होगी because यहाँ पे जो नॉर एड्रेनालिन और एड्रेनालिन के स्ट्रक्चर में सिर्फ मिथाइल का डिफरेंस होता है। हम नॉर एड्रेनालिन के मिथाइलेशन के एड्रेनालिन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे लास्ट स्टेप होगा मिथाइलेशन रिएक्शन। देखिए तो यहाँ पे लास्ट स्टेप में आएगा मिथाइलेशन रिएक्शन। तो ये हो गया डोपामाइन, नॉर एड्रेनालिन और एड्रेनालिन का फॉर्मेशन। मतलब यहाँ पे तीनों के तीनों हार्मोन का फॉर्मेशन होगा टायरोसिन में से। देयरफॉर यहाँ पे जो तीनों के तीनों हार्मोन है वो एमिनो एसिड डेरिवेटिव्स हार्मोन है और यहाँ पे उसका फॉर्मेशन होगा टायरोसिन में से। और देखिए यहाँ पे जनरली जो ये टायरोसिन है वो फिनाइल एलानिन में से प्रोड्यूस होता है। एंड फिनाइल एलानिन है उसका कन्वर्जन होता है टायरोसिन में, और टायरोसिन में से आगे प्रोसेस होती है और फॉर्मेशन होता है एड्रेनालिन, नॉर एड्रेनालिन और डोपामाइन का। और यहाँ पे जो तीनों के तीनों हार्मोन है वो एक ग्रेन्यूल में पैक होते हैं। जब उसका रिलीज होना ज़रूरी होता है तब उसका सिक्रेशन होता है। तो देखिए, तो यहाँ पे मैंने Synthesis और फैक्टर्स के बारे में बता दिया। अब हम देखते हैं function के बारे में। देखिए, तो उसका function में देखेंगे हम लीवर में कौन सा function है, हार्ट पे क्या इफेक्ट होती है, एडिपोसाइट्स, ब्लड वेसल्स और जीआईटी पे कौन कौन से इफेक्ट प्रोड्यूस करता है उसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, तो यहाँ पे जो फर्स्ट एपिनेफ्रिन है और एड्रेनालिन हार्मोन है वो लीवर में जाकर ग्लाइकोजन को ब्रेक करेगा और ग्लूकोज को इंक्रीज करेगा। मतलब ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज का फॉर्मेशन को वो इंक्रीज करेगा। उस प्रोसेस को हम कहेंगे ग्लाइकोजिनोलाइसिस। मतलब यहाँ पे होगा ग्लाइकोजन का ब्रेक डाउन। और वो लीवर में जाकर क्या करेगा, glycerol, amino acids, lactic acid और अदर ऑड चेन फैटी एसिड में से ग्लूकोनियोजेनेसिस प्रोसेस से ग्लूकोज का फॉर्मेशन करेगा। मतलब उसका फर्स्ट function होगा ग्लूकोज का इंक्रीज करना। तो देखिए, तो फर्स्ट प्रोसेस आएगी ग्लाइकोजिनोलाइसिस एंड ग्लूकोनियोजेनेसिस प्रोसेस से ग्लूकोज का फॉर्मेशन करना। देखिए, तो यहाँ पे फर्स्ट हो गया। दूसरा, वो एडिपोसाइट पे क्या इफेक्ट करेगा। देखिए, यहाँ पे जो एपिनेफ्रिन है वो एडिपोसाइट में जाएगा, उस सेल के रिसेप्टर के साथ बाइंड करेगा एंड वो हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस को एक्टिवेट करेगा। और यहाँ पे जो हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस है उसका function क्या है, एडिपोसाइट में जो फैट है उसका ब्रेक डाउन करके ग्लिसरॉल और फैटी एसिड का फॉर्मेशन करना। और यहाँ पे जो ग्लिसरॉल है वो लीवर में जाकर यहाँ पे ग्लूकोज का फॉर्मेशन करेगा और यहाँ पे फैटी एसिड में से फैटी एसिड है वो मसल में जाकर एटीपी प्रोड्यूस करेगा। मतलब यहाँ पे मैंने आगे बताया, यहाँ पे जो catecholamines hormone है वो स्ट्रेसफुल कंडीशन हो और लाइक मतलब फ्लाइट और फ्लाइट जैसी कंडीशन हो तब यूजफुल होता है। और ऐसी कंडीशन में हमें एटीपी प्रोड्यूस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Because देखिए यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे कोई फ्लाइट जैसी कंडीशन हो, मतलब हमें कुछ भागना हो तो हमारा मसल को भी एटीपी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो एटीपी का प्रोडक्शन है वो फैट में से हो गया, फैटी एसिड में, because of यहाँ पे एडिपोसाइट पे एपिनेफ्रिन वर्क करके फैट को ब्रेक डाउन करके यहाँ पे ग्लिसरॉल और फैटी एसिड का फॉर्मेशन करेगा। तो देखिए यहाँ पे एपिनेफ्रिन का दूसरा function पता चल गया। देखिए अब हम बात करते हैं हार्ट पे क्या इफेक्ट होती है catecholamines hormone की। देखिए जनरली हार्ट पे दोनों हार्मोन एपिनेफ्रिन और नोनो नॉर एपिनेफ्रिन दोनों ही वर्क करते हैं और मेनली उसमें एपिनेफ्रिन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वो क्या करेगा? हार्ट में से, हार्ट में कैल्शियम का इन्फ्लक्स को इंक्रीज करेगा, मतलब हार्ट में कैल्शियम को बढ़ाएगा और इसकी वजह से हार्ट में हार्ट रेट बढ़ेगा और फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन भी बढ़ेगा। और इसकी वजह से जो वो हार्ट का जो प्रेशर होता है, ब्लड प्रेशर, वो भी इंक्रीज होता है। और हमें पता है कि स्ट्रेसफुल कंडीशन में और फाइट और फ्लाइट जैसी कंडीशन में हर सेल को ग्लूकोज और न्यूट्रिएंट मतलब पहुंचाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर यहाँ पे ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज होगा। देखिए तो यहाँ पे हार्ट पर क्या इफेक्ट है वो भी पता चल गया। देखिए अब हम ब्लड वेसल पे क्या इफेक्ट है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे जो नॉरएपिनेफ्रिन hormone है, नॉरएपिनेफ्रिन वो ब्लड वेसल में, ब्लड वेसल का क्या करेगा? कॉन्ट्रैक्शन, मतलब ब्लड वेसल को कॉन्ट्रैक्ट करेगा। देयरफॉर जो ब्लड में, ब्लड वेसल में जो ब्लड है उसका भी प्रेशर बढ़ेगा and increase the blood pressure. और अब देखते हैं रेस्पिरेटरी में क्या इफेक्ट होता है। देखिए जब हम कोई स्ट्रेसफुल कंडीशन में होते हैं तब हम हमारा जो रेस्पिरेटरी रेट है वो भी इंक्रीज हो जाता है। देयरफॉर जो रेस्पिरेटरी रेट को इंक्रीज करने के मतलब रेस्पिरेटरी रेट को इंक्रीज करने के लिए हमारा जो ट्रेकिया है उसे डायलेट करना इम्पोर्टेंट है। देयरफॉर जो यहाँ पे नॉरएपिनेफ्रिन और एपिनेफ्रिन है वो ट्रेकिया के आसपास जो स्मूथ मसल्स है उसे डायलेट करेंगे, मतलब स्मूथ मसल को रिलैक्स कर देंगे। देयरफॉर ट्रेकिया का डायलेशन होगा एंड हम रेस्पिरेटरी रेट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या इफेक्ट होगा? ट्रेकिया को डायलेट करेगा एंड रेस्पिरेटरी रेट बढ़ाएगा। एंड यहाँ पे जो जीआईटी है, जीआईटी पर क्या इफेक्ट करेगा? मतलब हमारे जो फाइट और फ्लाइट जैसी कंडीशन में होते हैं तब जीआईटी का कोई function बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, because GIT में जो ये प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उसे ब्रेक डाउन करने के लिए भी एटीपी इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर हमारा जो एटीपी है वो वेस्ट न हो जाए, देर इसीलिए जो ये जीआईटी का function है, जीआईटी की एक्टिविटी है, उसे डिक्रीज कर देता है। और देखिए यहाँ पे जो catecholamines hormone का Synthesis हो जाने के बाद वो ब्लड पे जाकर टारगेट ऑर्गन पे पहुंचकर उसका function करेगा। मतलब यहाँ पे जो ये टारगेट ऑर्गन है वहाँ पे एक रिसेप्टर हो गया, उसे हम कहेंगे एड्रेनर्जिक रिसेप्टर। मतलब यहाँ पे जो catecholamines hormone है वो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर के साइड बाइंड होके फिर यहाँ पे जो मैंने function बताया वो function करेगा। यहाँ पे जो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर है यहाँ पे मैंने उसे टू, टू टाइप में डिवाइड किया, alpha and beta adrenergic receptor, and alpha में अल्फा वन और अल्फा टू आएगा एंड बीटा को टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, बीटा वन और बीटा टू रिसेप्टर। मतलब यहाँ पे जो catecholamines hormone है वो एड्रीनर्जिक रिसेप्टर के साथ बाइंड होके वो टारगेट ऑर्गन पे अपना function करेगा। मतलब वो लीवर में जाकर ग्लूकोज को इंक्रीज करेगा, मतलब ग्लूकोज का फॉर्मेशन बढ़ेगा और then after blood में उसका इंक्रीज होगा और वो एडिपोसाइट्स में फैट का ब्रेकडाउन करके फैटी एसिड का फॉर्मेशन करेगा, जो फैटी एसिड मसल में जाकर एटीपी प्रोड्यूस करेगा और वो हार्ट रेट इंक्रीज करेगा, ब्लड वेसल का कंट्रैक्शन करके ब्लड प्रेशर पे इंक्रीज करेगा एंड हमारा जो रेस्पिरेटरी रेट है वो भी बढ़ाएगा और हमारे जो जीआईटी की एक्टिविटी वो डिक्रीज करेगा। मतलब यहाँ पे पूरा का पूरा हो गया introduction. और मैंने यहाँ पे बताया टायरोसिन है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट एमिनो एसिड है कैटेकोलामाइंस के फॉर्मेशन के लिए, और लास्ट में डिस्कस किया उसके function के बारे में। तो ये पूरा का पूरा हो गया एड्रिनल मेडुला के बारे में। Thank you.